नमस्कार दोस्तों, अगर आपको एक बढ़िया सा Espresso और Cappuccino Coffee Maker खरीदना है तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे दो सबसे बढ़िया Espresso और Cappuccino कॉफी मेकर्स के बारे में जो कि आप खरीद सकते हो। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं दूसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया Espresso और Cappuccino Coffee Maker आप ले सकते हो, तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Black+Decker का four cup espresso and cappuccino coffee maker, ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है चार हजार दो सौ यानी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे जितने भी Espresso और Cappuccino कॉफी मेकर्स का प्राइसेस मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है बाद में जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इनका प्राइसेस थोड़ा सा वैरी कर जाए, तो इसके लिए मैंने हर एक Espresso और Cappuccino Coffee Maker का नीचे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका Best Buy Link दे के रखा है, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो और इनको खरीद भी सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, ये जो Black+Decker का Espresso और Cappuccino Coffee Maker है इसका हम लोग करते हैं रिव्यू और बात करते हैं इसके बारे में। तो ये जो कॉफी मेकर है इसमें आपको फ्रॉथिंग फंक्शन मिल जाता है और इसके साथ आपको एक बढ़िया सा ग्लास एरफ यानी ग्लास का जो पात्र आप देख सकते हो वो मिल जाता है, जिसमें कि कॉफी लेवल इंडिकेटर भी दिया गया है। कॉफी मेकर के मदद से आप जो है एट अ टाइम चार कप कॉफी बना सकते हो और इसका जो डिजाइन है काफी कॉम्पैक्ट सा डिजाइन है। तो ऐसे में अगर आपके किचन में ज्यादा स्पेस है या कम स्पेस है तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, अगर कम भी स्पेस है तो भी ये आसानी से फिट हो जाता है आपके किचन पे। तो जब भी आप कॉफी बना रहे हो अगर एक्सेस कॉफी हो जाता है तो वो जो है ड्रिप ट्रे में जाके कलेक्ट होता है जो कि डिटैचेबल है और ये काफी इजी टू क्लीन भी है। तो इसके अंदर आपको एक नॉब देखने को मिल जाता है जिसके मदद से आप स्टीम फंक्शन से फ्रॉथ फंक्शन में इजीली चेंज कर सकते हो सिर्फ नॉब को घुमा के। इसके अंदर आपको एक एल्यूमिनियम बॉयलर देखने को मिल जाता है जो इस, इस कॉफी मेकर का ड्यूरेबिलिटी बढ़ाता है और ऐसे में एल्यूमिनियम बॉयलर जो है काफी लंबे समय तक टिकता है और ऐसे में इस कॉफी मेकर को आप ज्यादा टाइम के लिए यूज कर सकते हो, काफी ज्यादा साल आपका ये कॉफी मेकर चल जाएगा एक बार खरीदने पे। वारंटी की बात करूं तो इसमें आपको दो साल का वारंटी भी दिया जाता है कंपनी की तरफ से इस कॉफी मेकर के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नंबर वन पे जो सबसे बढ़िया espresso and cappuccino coffee maker आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Morphy Richards का new Europa 800 watt espresso and cappuccino 4 cup coffee maker. तो ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है चार हजार छह सौ यानी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं इस Morphy Richards की कॉफी मेकर का रिव्यू।
तो ये भी एक फोर कप कैपेसिटी का Coffee Maker है और, और इसमें आपको एक स्टीम कंट्रोल नॉब देखने को मिल जाता है और एक कॉफी स्ट्रेंथ सिलेक्टर भी देखने को मिल जाता है। तो कितना अरवा आप कॉफी को बनाना चाहते हो तो वो जो है आप सिलेक्ट कर सकते हो इसकी कॉफी स्ट्रेंथ सिलेक्टर के मदद से। और जो स्टीम है, कितना स्टीम आपको देना है वो भी आप कंट्रोल कर सकते हो इसकी कंट्रोल नॉब के मदद से। तो इसमें आपको एक टर्बो नोजल भी देखने को मिल जाता है जो इंश्योर करता है आपके कॉफी के ऊपर जो है बहुत ही बढ़िया से फ्रॉथिंग होता है। इसके साथ आपको एक रिमूवेबल ड्रिप ट्रे भी देखने को मिल जाता है। तो जितने भी कॉफी जो है बच जाता है, जो ड्रिप हो जाता है जब भी आप इसको हैंडल करते हो तो वो जाके कलेक्ट होता है इसकी ड्रिप ट्रे में। तो इस ड्रिप ट्रे को आप जो है कन्वीनियंटली और इजीली जो है क्लीन भी कर सकते हो। तो ये था सबसे बढ़िया दो Espresso और Cappuccino Coffee Makers जो कि आप ले सकते हो। इन दोनों का जो है Best Buy Link मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और इनको खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन कॉफी मेकर से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर कॉफी मेकर से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।